Hello friends, welcome to my channel. घर और kitchen का काम तो हम सभी करते हैं दोस्तों, लेकिन कुछ करने से पहले अगर हमें कुछ स्मार्ट टिप एंड ट्रिक पता हो तो ये काम करने में हमें बहुत ही मतलब अच्छा लगता है और मज़ेदार लगता है और फटाफट से काम हमारा हो भी जाता है। तो कुछ ऐसे ही टिप्स एंड ट्रिक लेकर हाजिर हुई हूँ। उम्मीद करती हूँ सारे टिप्स और ट्रिक आपको पसंद आएंगे और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने जो है एक ग्लास लिया हुआ है, ठीक है। तो ऐसा होता है कि हम जब ये शीशे का गिलास इस्तेमाल करते हैं तो कभी-कभार हमारे हाथों से ना छूट जाता है गिलास, और बच्चों के साथ तो ऐसा अक्सर ही होता है कि जब बच्चों को हम कुछ दूध वगैरह या कुछ ऐसी कोई चीज़ देते हैं गिलास में तो बच्चे या तो गिरा गिरा देते हैं गिलास को या गिलास को तोड़ देते हैं। तो आप लोगों को मैं ये वाला टिप बता रही हूँ। यहाँ पे आप लोग क्या करेंगी, यहाँ पे आपको तीन जो है ना रबड़ बैंड इसके ऊपर लगा लेने हैं, ठीक है। इससे क्या होगा ना कि आपके जो ग्लास में जो है ना ग्रिप बन जाएगी एक, यानी कि एक सपोर्ट मिलेगा ग्लास को और ग्लास जो है ना हाथ से छलक के गिरेगा नहीं, और मतलब ये कि ग्लास आपके हाथ में ही रहेगा और टूटेगा नहीं। तो अब आते हैं अगली टिप के ऊपर कि अगला हम लोग क्या करते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे साबुन तो हमारे घर में हर घर में आता ही है, ठीक है, लेकिन जो इसका रैपर होता है ना उसका आज आपको एक बढ़िया सा एक इस्तेमाल बताऊंगी कि इसके रैपर को आप लोग किस तरह इस्तेमाल कर सकते हो। तो यहाँ पे जो है ना साबुन के इस रैपर को जो है ना मैं कटिंग कर रही हूँ दोस्तों। कटिंग करने के बाद हम लोग क्या करेंगे, इसके अंदर ना एक बहुत ही अच्छी मतलब खुशबू होती है, एक भीनी भीनी सी इसमें जो है ना एक महक आती है। तो जैसे हमारे घर के कपड़े होते हैं, बाहर के कपड़े होते हैं, तो वो हम जो है अलमारी में रखे रखते हैं ना, तो कभी कभार ऐसा होता है कभी कपड़े कम हमारे इस्तेमाल होते हैं ना, तो इसके लिए क्या करेंगे, इस रैपर को जो है ना इसके अंदर डाल देंगे, ठीक है। फिर आप चाहे एक महीने बाद भी इन कपड़ों को पहनोगे तो कपड़ों में जो है एक महक आएगी, एक खुशबू आएगी और भीनी भीनी सी एक महक आपको महसूस होगी। तो ये वाला टिप आप लोग ज़रूर करके देखिएगा, बिल्कुल फ्री का टिप है दोस्तों। हम रैपर तो फेंक देते हैं ना, तो इस तरीके से जो है आप लोग इस रैपर का इस्तेमाल कर सकते हो दोस्तों। वीडियो अच्छा लगी तो वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाइएगा। तो दोस्तों यहाँ पे आते हैं हम लोग शैम्पू के मिनी पैक लेकर। तो ये मिनी पैक से शैम्पू निकालना ना बहुत ही मुश्किल हो जाता है ना। हम ये कि जब हम इस्तेमाल करते हैं तो आधा शैम्पू जो है ना वो इस रैपर के अंदर ही रह जाता है। तो इसके लिए आपको एक टिप बताती हूँ। सबसे पहले आप लोग क्या करेंगे ना, इसको पहले कटिंग कर लेंगे आप लोग, ठीक है। कटिंग करने के बाद आप लोग क्या करेंगे, इस चाकू की मदद से, यानी कि इस चाकू की मदद से जो है आप इसके अंदर, इस कांटे की मदद से इसको इसके अंदर फंसा देंगे, ठीक है। इस तरीके से फंसाने के बाद आप लोग क्या करेंगे, कांटे को जो है ना आप लोग आराम से नीचे की तरफ कर देंगे। ये देखें सारा शैम्पू जो जितना भी शैम्पू था ना रैपर के अंदर वो सारा निकल के बाहर आएगा, यानी कि एक कतरा भी अब इसके अंदर शैम्पू नहीं है दोस्तों। तो ये वाला टिप बहुत ही बढ़िया है, बहुत यूज़फुल है, तो ज़रूर करके देखिएगा दोस्तों ये वाला टिप। तो दस दोस्तों अब आते हैं अगले टिप के ऊपर कि अगला हम लोग क्या करेंगे। ये डोर मैट मेरे पास रखा हुआ है, तो इससे क्या होता है कि जब हम इसको वॉशरूम के पास रखते हैं या रूम के पास रखते हैं तो क्या होता है कि ये फिसल के ना स्लिप हो जाता है। तो कभी-कभार ये होता है कि बच्चे भी जो है ना गिर जाते हैं, कभी-कभार बड़ों का भी पैर जो है ना स्लिप हो जाता है। तो इसके लिए आप लोगों को एक टिप बताऊंगी कि ये डोर मैट को जो है आप लोग मतलब ये कि एक जगह पे कैसे टिका के रख सकते हो। तो यहाँ पे जो है मैंने डबल टेप का इस्तेमाल किया है दोस्तों। तो यहाँ पे दो पीस जो है मैं डबल टेप के ले लूँगी और डबल टेप को आप लोग क्या करेंगे, डोर मैट के बैक साइड पर इसको जो है आप लोग लगा देंगे। तो इससे क्या होगा कि आपका डोर मैट जो है ना अपनी जगह से हिलेगा नहीं, वैसे का वैसे ही बना रहेगा और 10-15 दिन दिन आपके आराम से जो है निकल जाएंगे और ये चिपका रहेगा और एक जगह पे ही टिका रहेगा। फिर आप चाहे इसके ऊपर से कितना भी चलें, बच्चे चलें, बड़े चलें, या जितना भी हम अपने पैर वगैरह इसके ऊपर रख कर वॉश करें, साफ़ करें, क्लीन करें, लेकिन ये अपनी जगह से हिलेगा नहीं। मैं अपने हाथों की मदद से आपको करके दिखा रही हूँ, आप लोग देख सकते हो ये बिल्कुल भी अपनी जगह से हिल नहीं रहा दोस्तों। तो ये वाला टिप आप लोग ज़रूर करके देखिएगा, बहुत यूज़फुल है, आप लोगों को बहुत ही हेल्प मिलेगी। देखें आप, ये बिल्कुल अपनी जगह से हिल नहीं रहा है और ये टिका रहेगा और इसी तरह ये बना रहेगा और तकरीबन 10 से 15 दिन या उससे भी ज़्यादा जो है ना ये आपका आराम से चल सकता है। अभी मैं जो है इसके ऊपर खड़े होके आपको दिखा रही हूँ और हल्का सा जो है मैं चल, चल रही हूँ इसके ऊपर ताकि आपको दिखा सकूँ। तो I hope आप लोगों को ये वाला टिप अच्छा लगा होगा दोस्तों। तो अब आते हैं अगले टिप के ऊपर कि अगला हम लोग क्या करेंगे। तो हमारे पास जैसे कि ये ज्वेलरी वगैरह होती है तो क्या होता है, ये ज्वेलरी जो ना काली हो जाती है क्योंकि हमारा पसीना और हमारे जो जब हाथों में हम इसको पहनते हैं या कान में पहनते हैं तो पसीने की वजह से जो है ना ये हमारी ज्वेलरी काली हो जाती है। तो इसके लिए एक बढ़िया सा टिप बताऊंगी। जैसे हम सुबह नाश्ते में चाय बनाते हैं तो इस चाय को जो है ना आप उबाल लें। उबालने के बाद जो है इसके अंदर बेकिंग सोडा मैं मिलाऊंगी और थोड़ी सी मैंने इसके अंदर पत्ती मिलाई है और बस इसको गुनगुना सा जो है ना गर्म कर लेंगे। गर्म करने के बाद क्या करेंगे, इसको छान लेंगे और बिल्कुल हल्का नीम गर्म जब ये हो जाएगा तो इसके अंदर जो है हम अपनी ज्वेलरी डालेंगे, चाहे आपकी गोल्ड की ज्वेलरी हो, आर्टिफिशियल ज्वेलरी हो, कोई भी ज्वेलरी हो। साथ में ले लेंगे टूथपेस्ट। जी दोस्तों, कोई भी टूथपेस्ट आप इसके अंदर डाल सकते हो जो आपके घर में मौजूद हो, कलर वाला हो या वाइट वाला हो, कोई भी हो, ठीक है। वो डाल के इसको अच्छे से आप लोग मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद आप लोग क्या करोगे, अपनी जितनी भी ज्वेलरी है, कोई भी ज्वेलरी हो, गोल्ड की हो या आर्टिफिशियल हो, कोई भी ज्वेलरी हो दोस्तों, वो सारी इसके अंदर आप लोग डाल देंगे और पंद्रह मिनट के लिए इसको छोड़ देंगे। ठीक है, पंद्रह मिनट के बाद जब आप इसको देखेंगे तो आपकी ज्वेलरी जो है एकदम क्लीन हो जाएगी। ऐसे लगेगा अभी आप सोनार की दुकान से जो है ना इस पर पॉलिश करवा कर आए हो। तो आप लोग इस तरीके से पंद्रह मिनट इसको इसके अंदर रहने दें ताकि अच्छी तरीके से ये इसके अंदर मिक्स हो जाए। पंद्रह मिनट के बाद आप लोग क्या करेंगे, इसको एक पुरानी ब्रश की मदद से जो है ना इसके अंदर जो भी मैल वगैरह है, क्योंकि इसके अंदर छोटे छोटे डायमंड भी लगे हुए होते हैं ना, तो वो डायमंड है और जो भी इसके अंदर मैल वगैरह है और डायमंड के जो भी मैल होंगे, मैल पसीने से जो हमारा मैल बन जाता है वो सारा जो है एकदम क्लीन हो जाएगा और आपकी ज्वेलरी जो है बिल्कुल नए जैसी होगी। तो एक एक करके सारी ज्वेलरी पे जो है ना आप इसी तरीके से ब्रश की मदद से जो है ना इसको आप लोग क्लीन कर देंगे और अभी आप लोगों की ज्वेलरी बिल्कुल नए जैसी हो जाएगी, जैसे कि अभी के अभी आप मार्केट से लेकर आए हो। तो ये वाला टिप आप लोग ज़रूर करके देखिएगा। वीडियो ज़रा भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। ठीक है दोस्तों, अब मैं जो है अपनी ज्वेलरी को वॉश करके ले आई हूँ और अभी मैं एक कपड़े की मदद से इसको आपको साफ़ करके दिखा रही हूँ। तो इस तरीके से आप लोग करेंगे तो आपकी जितनी भी ज्वेलरी काली हुई हुई है या ब्लैक हुई हुई है या पसीने की वजह से जो गंदी हो जाती है वो एकदम क्लीन हो जाएगी। अभी मैं आपको इसका आखिरी रिज़ल्ट दिखाती हूँ। आप लोग देख सकते हो मेरी ज्वेलरी कितनी शानदार हो गई है, कितनी चमकदार हो गई है। तो ये वाला टिप आप लोग ज़रूर करके देखिएगा, आप लोगों को बहुत ही यूज़फुल लगेगा और आप लोग जो है दो तीन महीने में एक मरतबा ज़रूर ये वाला मेथड करके देखिएगा। और अगर वीडियो ज़रा भी पसंद आए दोस्तों में शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और नए हैं चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। तो I hope आप लोगों को आज का वीडियो बहुत यूज़फुल लगा होगा दोस्तों।